हेलो दोस्तों, welcome to my new video. दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे CRP test के बारे में कि CRP test kya hota hai और वो कब करवाया जाता है और इस टेस्ट की मदद से हमें क्या पता चलता है, वो सब हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। लेकिन मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि अगर आप इस टेस्ट के अलावा किसी भी टेस्ट के बारे में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर एक PLAYLIST है जिसका नाम है lab test report करके एक PLAYLIST है, जहाँ पर आपको लैब टेस्ट के बारे में जानकारी दी गई है, जहाँ पर आप देख सकेंगे कि वो उस टेस्ट को घर बैठे आप कैसे देख सकते हैं, उसके बारे में पूरी जानकारी दी गई है। अगर आप उस PLAYLIST को देखना चाहते हैं तो उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको CRP test के बारे में समझने से पहले आपको यह समझना होगा कि CRP kya hota hai. ओके, CRP यानी कि C Reactive Protein हमारे शरीर के अंदर एक प्रोटीन होता है जो कि लीवर में से प्रोड्यूस होता है। ओके, वो कब प्रोड्यूस होता है? जब भी हमारे शरीर के अंदर कुछ इन्फेक्शन या फिर इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस होता है हमारी बॉडी के अंदर, तो हमारा जो लीवर होता है वो C Reactive Protein का सिक्रीशन करता है। और ये प्रोटीन क्या काम करता है कि जो इन्फ्लामेशन है या फिर जो इन्फेक्शन है वहाँ पर जाके उसको फेगोसाइटोसिस या फिर उसको ख़त्म करने का काम जो होता है वो C Reactive Protein करता है। तो इसकी वजह से क्या होगा, जितना इन्फ्लामेशन या फिर इन्फेक्शन हमारी बॉडी के अंदर ज़्यादा जितना बढ़ेगा उतना ही जो C Reactive Protein होगा वो उतना ही हमारे लीवर में से सिक्रीट होगा, वहाँ से प्रोड्यूस होगा। तो इसकी वजह से क्या होगा कि जो C Reactive Protein होगा वो हमारी बॉडी के अंदर ज़्यादा, ब्लड के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ने लगेगा। जितना भी हमारे शरीर के अंदर इन्फेक्शन होगा उतना ही हमारे शरीर के अंदर C Reactive Protein जो होता है वो ब्लड के अंदर ज़्यादा बढ़ जाएगा। जब भी हम C Reactive Protein test करवाते हैं तो वहाँ पर क्या होगा, हमें ब्लड के अंदर C Reactive Protein होते हैं उसकी नॉर्मल वैल्यू से ज़्यादा हमें उसकी वैल्यू दिखाई देती है। तो यहाँ पर हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी जो बॉडी होती है वहाँ पर कुछ इन्फेक्शन या फिर इन्फ्लामेशन प्रोड्यूस हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो CRP test होता है वो दो तरह के, दो टाइप्स के जो टेस्ट होता है, एक होता है स्टैंडर्ड CRP test और दूसरा होता है वो high sensitivity CRP test. Okay, जो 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 स्टैंडर्ड CRP test होता है वो किन किन कंडीशन में करवाया जाता है, वो करवाया जाता है रूमेटिक आर्थराइटिस हो गया या फिर कुछ भी टाइप का वायरल इन्फेक्शन हो गया, लाइक भी कोरोना गया था तो कोरोना में लोग CRP test करवाते थे क्योंकि वहाँ पर क्या होता है कि वायरल टाइप का एक हमारे शरीर के अंदर इन्फेक्शन लगता था। इसके बाद हो गया बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे कि टीबी हो गया, टाइफाइड हो गया, न्यूमोनिया हो गया। अगर इस इन टाइप का कुछ भी हमारे शरीर के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो CRP test करवाते हैं। इसके बाद हो गया प्रेगनेंसी में भी CRP test करवाते हैं। इसके बाद हो गया किडनी डिजीज़ और लीवर डिजीज़, किसी भी टाइप का अगर किडनी डिजीज़ है या फिर लीवर डिजीज़ है तो इसकी वजह से क्या होगा, C Reactive Protein होगा वो बढ़ जाएगा और इसकी वजह से हमें पता चलेगा कि हमारा जो लीवर है या फिर किडनी है वहाँ पर क्या होगा, इन्फेक्शन या फिर इन्फ्लेमेशन लग चुका है। इसके बाद हम बात करते हैं HSCRP यानी कि high sensitivity CRP test kya hota hai उसके बारे में बात करते हैं। तो जो high sensitivity CRP test होता है उसका मेजरली फंक्शन को कहाँ पर होता है, जो हार्ट डिजीज़ होता है। अगर किसी भी टाइप का आपको हार्ट से रिलेटेड डिजीज़ से रिलेटेड सिम्टम्स देखने को मिलता है तो वहाँ पर क्या कोई भी doctor S H C C R P test करवाने के लिए बोलता है, क्योंकि क्या होता है कि इन टेस्ट के मदद से इसकी जो वैल्यू है वो बढ़ जाती है तो हमें अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे जो हार्ट होता है वहाँ पर हमें कुछ इन्फेक्शन लग चुका है या फिर हार्ट में कुछ खराबी है। तो दोस्तों यहाँ पर एक चार्ट है जहाँ पर एच सी आर पी और एच एस सी आर पी के टेस्ट के बारे में उसकी नॉर्मल वैल्यू और उसकी नॉर्मल वैल्यू अगर बढ़ जाए तो क्या हमें कौन कौन सी कंडीशन हो सकती है उसके बारे में ये चार्ट बताता है। तो मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि यहाँ पर जो है वो स्टैंडर्ड सी आर पी है, उसकी नॉर्मल वैल्यू होती है point two T three fifty जो मिलीग्राम पर डेसीलीटर होती है इनकी वैल्यू नॉर्मल ब्लड में। ओके, तो यहाँ पर ग्राफ बताया हुआ है जहाँ पर इतना होता है, यानी कि जीरो से फाइव तक जो मिलीग्राम पर डेसीलीटर होता है तो वो नॉर्मल C Reactive Protein हमारे बॉडी के अंदर इतना होता ही है। अगर इनसे ज़्यादा यानी कि पाँच मिलीग्राम पर डेसीलीटर से ज़्यादा बढ़ जाता है या फिर पाँच से इन तीन सौ पचास तक आता है या फिर जितनी बढ़ जाता है, पाँच से ज़्यादा बढ़ जाता है तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी बॉडी के अंदर क्या होगा, कुछ इस तरह का वायरल, बैक्टीरियल या फिर किसी भी टाइप का हमें बॉडी के अंदर इन्फेक्शन लग चुका है। तो इसकी वजह से हमें क्या पता चलता है, जो CRP test होता है इसकी वजह से क्या होता है, हमें पता चलता है एक होता है इन्फेक्शन या फिर इन्फ्लेमेशन हमें प्रोड्यूस देखने को, यानी कि हमें समझने को देखने को मिलता है। इसके बाद हम बात करें H S C R P test के बारे में, तो जैसा कि हमने आगे बात कर रहे थे जी कि वो सिर्फ और सिर्फ कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ के लिए ही हमें किया जाता है। तो इसकी नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है, उसकी नॉर्मल वैल्यू होती है CRP test के मुकाबले उसकी नॉर्मल वैल्यू कम होती है। उसकी नॉर्मल वैल्यू होती है point one, okay, one milligram पर डेसीलीटर से कम होगा तो वो हमें नॉर्मल दिखाई देगा। अगर पॉइंट या फिर वन मिलीग्राम पर डेसीलीटर यानी कि वन मिलीग्राम पर डेसीलीटर से ज़्यादा हमें देखने को मिलता है तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे हार्ट में कुछ खामी है या फिर हार्ट में कुछ इन्फेक्शन या फिर इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस हो रहा है। तो ये था दोस्तों CRP test और HSCRP test, उसकी हमने नॉर्मल वैल्यू के बारे में बात करी। अगर नॉर्मल वैल्यू बढ़ जाती है तो हमें पता लग सकता है कि इन्फेक्शन या फिर इन्फ्लेमेशन है। ये थी हमारी कुछ पैथोलॉजिकल जो कंडीशन होती है एच एस सी आर पी और एच एस सी आर पी के बारे में, जो नॉर्मल सी आर पी और एच एस सी आर पी के बारे में हमने इसके वीडियो में बात करी। दोस्तों यहाँ पर एक जो रिपोर्ट होता है CRP test के, उसके बारे में हमने बात करी तो ये होता है C C Reactive Protein. Okay, तो यहाँ पर क्या होगा, C Reactive Protein की जो वैल्यू होती है वो यहाँ पर कितनी है, वो पचास मिलीग्राम पर डेसीलीटर है। तो इसकी नॉर्मल वैल्यू कितनी थी, टेन मिलीग्राम पर डेसीलीटर थी, इस, लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर दस के मुकाबले पाँच गुना यहाँ पर ज़्यादा है। तो यहाँ पर हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमें किसी भी टाइप का हमारी बॉडी के अंदर जो नॉर्मल वायरल बैक्टीरियल या फिर किसी भी पैरासाइट का इन्फेक्शन हमारी बॉडी के अंदर लग चुका है, तो इसकी वजह से क्या होता है, जो C Reactive Protein होता है वो इंक्रीज देखने को मिलता है। ये था वीडियो C Reactive Protein के बारे में। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना और आगे ऐसे मेडिकल नॉलेज से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.